बिना गैस जलाए दानेदार kalakand बर्फी कैसे बनाना है, ये आज के वीडियो में देखेंगी। आपने आज से पहले ये रेसिपी कभी नहीं देखी होगी, इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिससे आपकी मेहनत की, समय की और पैसे की दोनों की बचत होगी।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है घर की मलाई। तो यहाँ पर मैंने वन फोर कप बिल्कुल वो थिक और गाढ़ी वाली मलाई ली है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप सिर्फ दो चम्मच दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान यही रखना है मलाई ज़्यादा पतली नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने शक्कर को पीस लिया है और एक कप से थोड़ा कम मैंने ये पीसी हुई शक्कर ले ली है। इसे डालकर पहले हम मलाई में मिक्स करेंगे। तो दोस्तों मलाई शक्कर ये तो हर घर में होता ही है और इससे मिठाई बनाना सबसे आसान हो जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, शक्कर को हमने अच्छे से इसमें मिला दिया है। अब हमें इसमें दानेदार टेक्सचर लाने के लिए लेना है ब्रेड की स्लाइस। तो मैंने यहाँ पर लार्ज साइज़ की ये ब्रेड स्लाइस ली है। अगर आपके पास छोटी है तो आप चार से पाँच स्लाइसेस ले सकते हैं और इसके किनारे मैंने निकाल दिए हैं। अब इसे हमें तोड़कर मिक्सर के जार में डालना है और इसे सूखा पीसना है। इसके हमें क्रम्स तैयार करना है, लेकिन आप बाज़ार के वो रेडीमेड क्रम्स बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे पीस लिया है। इसे हम एक साइड रखेंगे और अब लेंगे Paneer. जी हाँ दोस्तों, kalakand में वो मिल्की टेक्सचर या फ्लेवर लाने के लिए हमें Paneer ज़रूर लेना है। अब बाज़ार में Paneer हमें आसानी से मिल जाता है। अगर हम खोआ लेने जाते हैं तो वो तो अभी त्योहारों के समय मिलता भी नहीं है और मिलता है तो काफ़ी मिलावट वाला मिलता है। तो आप Paneer का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हमें तोड़कर मिक्सर के जार में डालना है और इसे भी हमें सूखा पीसना है, पानी नहीं डालना है। आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे पीस लिया है ताकि हमारा काम जल्दी हो जाए। तो चलिए, इसका बहुत ही अच्छा सॉफ्ट टेक्सचर हो चुका है और अब हम इसे मिक्स करेंगे शक्कर और मलाई के अंदर। उसके पहले मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा Vanilla essence. आप इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं और ये Paneer डालकर इसे अच्छे से पहले हम मिलाएंगे। तो Paneer इसमें जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए, पूरा अच्छे से इसमें मिल जाए, तब हम इसमें डालेंगे Bread crumbs. तो ये जो ब्रेड हमने पीसी है ना, इसी से ही आज इसमें बिल्कुल दानेदार टेक्सचर आएगा और यकीन मानिए दोस्तों, किसी को पता नहीं चलेगा कि हमने इसे दो मिनट में बनाया है। मतलब ये दानेदार जो kalakand है वो दो मिनट में बनकर तैयार हुआ है।
अब हमने इसमें डाला है आधा कप Milk powder. अगर आपके पास Milk powder नहीं है तो आप इसमें नारियल का बूरा भी डाल सकते हैं, लेकिन वो कलाकंद वाला फ्लेवर लाने के लिए आपको Milk powder ही डालना है। अच्छे से सारे चीज़ों को मिक्स कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, अब हमें इसे सेट करने के लिए रखना है। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक टिन और इसके अंदर मैंने butter paper लगा लिया है। अगर आपके पास butter paper नहीं है तो आप plate को, थाली को अच्छे से ग्रेस कर लीजिए और फिर आप इसे रखिए। पर मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप butter paper ज़रूर लगाइए, इसे ये आसानी से जल्दी से निकल जाएगा। आप स्पैचुला के ऊपर थोड़ा सा घी लगाकर इसे इवनली स्प्रेड करना है, अच्छे से इसे फैलाना है और परफेक्ट इस तरीके से फैलाकर इसे अच्छे से फ्लैट करके फ्रिज में रखना है। आज मैंने ये मिठाई रात को बनाई है तो मैं ओवरनाइट के लिए इसे फ्रिज में रख दूंगी ताकि अच्छे से ड्राई हो जाए और इसके परफेक्ट पीसेस बनकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, अब दूसरे दिन जैसे ही मैं इसे निकालूंगी तो आप देखिए कि ये जो हमारी मिठाई है वो कितनी टेस्टी, परफेक्ट शेप की और आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। तो त्योहारों में समय कम हो तो आप ऐसी मिठाइयाँ बनाइए जो सबको खुश भी कर दे और आपको ज़्यादा मेहनत भी करनी ना पड़े। तो ये देखिए दोस्तों, कितने आसानी से ये अलग हो गई है टिन से और अब ये पेपर हटाकर हमें इसके पीसेस करने हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको कोई तेज़ वाली नाइफ़ लेनी है, शार्प नाइफ़ लेना है और इसे कट करना है। अच्छे से कट करने के बाद इसे आपको गार्निश करना है। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर, Pista, केसर या फिर आप चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसके पीसेस कर लिए हैं और इसकी सुंदरता बढ़ाने के लिए हमने थोड़ा सा इसे हलवाई जैसे गार्निश किया है। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारी शानदार बिना गैस जलाए दानेदार कलाकंद बर्फी बनकर तैयार हो चुकी है। क्या आपने ऐसी मिठाई या ऐसी रेसिपी आज से पहले YouTube पर देखी है? कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आपके काम को आसान करने के लिए मैंने बहुत ही शानदार रेसिपी मैं लेकर आई हूँ, तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, अब इसका टेक्सचर और जैसे हम इसे तोड़ते हैं तो ये कैसी लगती है वो भी देखना ज़रूरी है। चलिए आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे हम इसे तोड़ेंगे ना तो वो हलवाई वाला जो गैस पर कई देर तक बनता है वैसा ही इसका टेक्सचर है, बिल्कुल बाज़ार जैसा ही कलाकंद बना है, लेकिन सिर्फ दो मिनट में। तो है ना बहुत ही शानदार आइडिया। तो इसे आप भी घर पर ट्राई कीजिए, बस छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखिए। अगर आपका मिश्रण ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए तो डरिए नहीं, इसमें थोड़ी ब्रेड आप एक्स्ट्रा डाल सकते हैं, लेकिन ब्रेड का स्वाद बिल्कुल भी नहीं आता है। तो इसे बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपसे ये रेसिपी कैसी लगी बनी। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्त।